Namaskar Doston, मेरा नाम Yoginder, allinonehindi के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके किसी फ्रेंड ने आपको अपने whatsapp के ऊपर से ब्लॉक कर दिया है और आप अपने आप को unblock करवाना चाहते हैं तो आप बड़ी ही आसानी के साथ अपने आप को unblock करवा सकते हैं। और अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक का देखते रहिए। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार अपने आप को बड़ी आसानी के साथ unblock करवा सकते हैं। दोस्तों, पहले क्या होता था कि आप अपने whatsapp अकाउंट को डिलीट करके अपने आप को बड़ी आसानी के साथ अपने फ्रेंड के whatsapp से अपने आप को unblock करवा सकते थे, लेकिन जब से whatsapp का नया अपडेट आया है तब से ये ट्रिक काम नहीं कर रही है। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक नई ट्रिक बताऊंगा जिसके जरिए आप अपने फ्रेंड के whatsapp पे मैसेज भेज सकते हैं उसी नंबर से जिस नंबर को उसने ब्लॉक किया है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपको इस वीडियो के नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा होगा, उस बटन पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोज लेकर आता रहता हूँ। और अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइए, मैं आपके सभी कमेंट्स का रिप्लाई जरूर करता हूं। तो बिना टाइम बर्बाद किए चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हमारे पास ये दो मोबाइल हैं। पहले मोबाइल के अंदर मैंने दो whatsapp को इंस्टॉल किया हुआ है और दूसरे मोबाइल के अंदर मैंने एक ही whatsapp को इंस्टॉल किया हुआ है। तो अब दोस्तों मैं इस whatsapp से इस whatsapp के ऊपर आपको एक मैसेज भेज के दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे कुछ भी टाइप कर लेता हूँ, हाय। जैसे मैंने ये मैसेज भेजा तो मुझे यहाँ पे दूसरे whatsapp के ऊपर ये रिसीव हो चुका है। तो अब दोस्तों मैं इस whatsapp से इस whatsapp को ब्लॉक करके दिखाता हूँ। तो whatsapp को ब्लॉक करने के लिए मैं सबसे पहले इस whatsapp पे क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मुझे ऊपर थ्री डॉट्स दिखाई देंगे। इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करके यहाँ पे मोर के ऑप्शन पे जाके यहाँ पे मुझे ब्लॉक का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो मैं इसको सिंपल ब्लॉक कर देता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने अपने दूसरे नंबर को ब्लॉक कर दिया है। और जैसे ही मैं अपने दूसरे नंबर पे कोई मैसेज भेजना चाहूँगा तो वो मैसेज नहीं जाएगा, क्योंकि मैंने इसको ब्लॉक कर दिया है। तो ये मुझे unblock करने के लिए बोलेगा, लेकिन मैं अभी इसको unblock नहीं करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ आपको दूसरे whatsapp से भी इसके ऊपर मैसेज भेज के दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे कुछ भी टाइप कर लेता हूँ और जैसे ही सेंड के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए कि इस मैसेज पे एक टिक लगा दिखाई देगा और ये मैसेज दूसरे नंबर पे नहीं जा रहा है। और जो उसकी प्रोफाइल पिक्चर थी वो भी मुझे नहीं दिखाई दे रही है, क्योंकि मैंने उस नंबर से इस नंबर को ब्लॉक कर दिया है।
अब मैं आपको मेन ट्रिक बताता हूँ कि आप किस प्रकार अपने फ्रेंड से अपने नंबर को unblock करवा सकते हैं। तो unblock करवाने के लिए तो आपको यहाँ पे एक दूसरे मोबाइल की ज़रूरत पड़ेगी। इस मोबाइल के ऊपर आप अपने फ्रेंड का और अपना मोबाइल नंबर सेव कर लीजिए और उसके whatsapp को ऑन कर लीजिए। जैसे ही आप उसके whatsapp को ऑन करेंगे तो आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ थ्री डॉट्स दिखाई देंगे। तो थ्री डॉट्स पे क्लिक करके आपको यहाँ पे सबसे ऊपर न्यू ग्रुप का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो यहाँ पे न्यू ग्रुप पे क्लिक कर लीजिए। जैसे ही आप न्यू ग्रुप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपने फ्रेंड के जितने भी कॉन्टैक्ट्स होंगे सब यहाँ पे दिखाई देंगे। तो आप अपना और अपने फ्रेंड का नंबर यहाँ पे सर्च कर लीजिए। देखिए यहाँ पे ये दो नंबर हैं जिसको मैंने इस ग्रुप में ऐड करना है, तो मैं यहाँ पे इन दोनों नंबर को ग्रुप के अंदर ऐड कर लेता हूँ। जैसे ही मैं इन दोनों नंबर को ग्रुप के अंदर ऐड करूंगा तो यहाँ पे आपको ये एरो का निशान दिखाई देगा, तो यहाँ पे एरो के निशान पे क्लिक कर लीजिए। जैसे ही आप एरो के निशान पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे ये ग्रुप का नाम पूछेगा, तो यहाँ पे आप कुछ भी डाल दीजिए। मैं यहाँ पे ए बी सी डाल देता हूँ। ए बी सी डालने के बाद आपको यहाँ पे टिक मार्क पे क्लिक करके ओके कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये ग्रुप क्रिएट कर देगा और आपने क्या करना है, इस ग्रुप पे दोबारा क्लिक करके अपने फ्रेंड को इस ग्रुप से एग्जिट करवा दीजिए। जैसे ही आप एग्जिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके फ्रेंड के मोबाइल में जो आपने ग्रुप बनाया था उसमें से आपका फ्रेंड एग्जिट हो चुका है और यहाँ पे डिलीट ग्रुप के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप डिलीट ग्रुप के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके फ्रेंड के मोबाइल से वो ग्रुप डिलीट हो जाएगा और उसे पता भी नहीं चलेगा कि आपने उसके फ़ोन में कोई ग्रुप बनाया था। और उसके बाद अपने फ्रेंड का कॉन्टैक्ट नंबर जो आपने इस मोबाइल के अंदर सेव किया था उसे आप डिलीट कर दीजिए। डिलीट करने के बाद अब आपको इस मोबाइल की ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपको इस मोबाइल के ऊपर दिखाता हूँ कि हम इन दोनों whatsapp के ऊपर आपस में कन्वर्सेशन कर सकते हैं। तो कोई भी मैसेज भेजने के लिए मैं इस whatsapp के ऊपर क्लिक करूंगा। जैसे ही whatsapp के ऊपर क्लिक करता हूं तो यहाँ पे मुझे ये एक ए बी सी के नाम से जो मैंने ग्रुप बनाया था अपने फ्रेंड के मोबाइल में, यहाँ पे मुझे ये दिखाई दे रहा है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मैं कोई भी मैसेज टाइप कर देता हूँ और यहाँ पे सेंड कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ से ये मैसेज चला गया है और मेरे दूसरे नंबर के ऊपर जो मैंने ये whatsapp ब्लॉक किया था उसके ऊपर भी ये मैसेज आ चुका है। तो यहाँ से भी मैं आपको एक मैसेज दूसरे नंबर पे सेंड करके दिखा देता हूँ। देखिए जैसे मैंने ये मैसेज यहाँ से टाइप करके सेंड किया है तो यहाँ पे मेरे दूसरे मोबाइल के ऊपर भी वो आ चुका है। तो इस प्रकार मैंने इन दोनों whatsapp को unblock कर लिया है। तो अब आप अपने फ्रेंड को रिक्वेस्ट कर सकते हैं यहाँ टाइप करके कि आप अपने whatsapp से मुझे unblock कर दीजिए।
तो आपको वो शायद आपकी बात मान के unblock भी कर दे। तो आप बड़ी आसानी के साथ अपने आप को अपने फ्रेंड के मोबाइल से unblock करवा सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा, और फिर भी अगर कुछ आपको समझ में नहीं आया है तो आप मुझे नीचे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं, मैं आपके सभी सवालों का जवाब जरूर दूंगा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाल कलर के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ लेकर आता रहता हूँ। और अगर आपका कोई भी इस वीडियो से रिलेटेड सवाल या सुझाव है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए, मैं आपके सभी कमेंट्स का रिप्लाई ज़रूर करूंगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपको अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
Yeah.